Hey guys, welcome back another video आज की वीडियो में आपको बताने वालों कि आप इस तरह का color effect अपनी photo में कैसे लेके आ सकते हैं अगर आपको सब कुछ जाने इस color effect के बारे में किस तरह ज़े photo में add किया जाता है तो वीडियो को पूरा देखें अगर आपको इस preset को download करना है तो आपको वीडियो को पूरा देखना हो क्योंकि वीडियो के बीच में एक password pop up होगा जैसे आपको password मिल जाता है आपको जाने वीडियो के description box में वहाँ पे download preset link बलेगा जैसी click करेंगे तो आपके सामने password डालने का option आजागा जैसी आप password डालेंगे तो preset आपकी gallery में save हो जाएगा उसके साथ ही अगर आपने हमें अभी ताइस stuff पे follow नहीं किया तो link वीडियो के description box में जाके follow कर लिजे वहाँ पे भी मैं अच्छे-ची pick post करते रहता हूं इसके साथ ही अगर आप चैनल पर पहले बर वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बैल आइकन को alt पे जरूर प्रेस कीजिए साथ में इस वीडियो को like भी जरूर कीजिए तो चली वीडियो स्टार करते हैं दोस्तो फोट अइडिट करने के लिए सबसे पहले हमें लाइट रूम एप्लिकेशन को डाउनलूट कर लेना प्ले स्टोर से जैसे आप इस एप को ओपन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने देखने के लिए मिल जागा उसके बाद हमें नीचे प्लस क आइकन देखर हमें क्लिक कर लेना है और यहां से हमें अपने प्रिसेट पर क्लिक करना है और एक दो फोटो को एट कर लेना है तो उसके बाद इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने देखने के लिए मिल जाता है उसके बाद हमें उपर आल फोटो पर क्लिक करना है और यहां से हमें अपने preset पे क्लिक करना है अब इस preset के हमें copy setting करने के लिए हमें उपर three dot पे क्लिक करना है नीचे copy setting के option पे क्लिक करना है उपर टिक के आगरें पे क्लिक करना है तो मारे preset की copy setting हो जाएगी उसके बाद हमें उपर back आर उपर क्लिक करना है अब हमें अपनी photo पे क्लिक करना ह फोटो पे क्लिक करने के बाद हमें उपर 3.0 पे क्लिक करना है नीचे एक option मिल जाता है कि मैं करता हूँ पेस्ट सैटिंग का मैं करता हूँ पेस्ट सैटिंग में क्लिक तो आप देख सकते हैं फोटो में प्रिसेट अड्ड हो गया है पहले फोटो इस तरह की थी और बात करते तेंदे ये फोटो एक क्लिक अंदर ऐड it हो जाती है उसके भ sit और भी आपको भूंअ में अबकर और घ्राइब करना थे और जा आविखे लिए को होनी स्फोटो तो आपको आपको दियान थे करने की सेप करने के लिए हमें उपपर सेर के बटन पे क्लिक करना है नीचे सेब टू डिवाइस करें तो ए फोटो हमारे गैलरी में सेप हो जाएगी तो दोस्तों आपको इस फोटो एड़िटिंग कैसे लेगे हमें कमेंट करके जुरू बताना अगर आपको फोटो टी केर, बाबाई